नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत। मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। इसी के साथ ज्वाइन बटन के जरिए आप इस चैनल की सहायता कर सकते हैं। मित्रों, तथागत बुद्ध, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी और बहुजन नायकों की किताबों के लिए इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। आप देश के किसी भी कोने में हो, आपके घर तक इन किताबों को पहुंचाया जाएगा। तो देर किस बात की है, इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें और तुरंत किताबें मंगवाएं। बिहार में पर्यटन का नाम आते ही नालंदा जिले का राजगीर हर किसी की जुबां पर आ जाता है। पहाड़ियों के बीच प्रकृति की गोद में बसा यह अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल पर्यटकों को अपनी ओर खींचता है। यहाँ आने वाले पर्यटकों को विश्व का दूसरा और देश का पहला स्काई ग्लास ब्रिज से लेस नेचर सफारी व उत्तर भारत के पहले वाइल्ड लाइफ जू सफारी के अलावा घोड़ा कटोरा, पहाड़ी झील, वैभारगिरी पर्वत, पांडु पोखर, वेणुवन व आठ सीटर केबिन रोपवे रोमांचित करता है। इसके अलावा यहाँ नालंदा विश्वविद्यालय का नया भवन भी लगभग तैयार हो चुका है। स्पोर्ट्स एकेडमी, फिल्म सिटी व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भी निर्माणाधीन है। इनके तैयार हो जाने के बाद राजगीर और खास हो जाएगा। युद्ध नहीं, बुद्ध का संदेश देता है विश्व शांति स्तूप। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भगवान बुद्ध के प्रिय निवास स्थल राजगीर से विश्व में शांति स्थापन के लिए युद्ध नहीं, बुद्ध का संदेश देने को राजगीर के रत्नागिरी पहाड़ पर विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया गया था। इसी पहाड़ी के बगल में गृद्धकूट पहाड़ी के शिखर पर भगवान बुद्ध अपने प्रिय शिष्यों को धम्म व अध्यात्म का उपदेश देते थे। यहीं पर तथागत बुद्ध ने लोटस सूत्र व सद्धर्म पंडरीका सूत्र की व्याख्या की थी। विश्व शांति स्तूप से गृद्धकूट पर्वत का शिखर दिखता है। यह स्थल बौद्ध धर्मावलंबियों के लिए पवित्र है। बौद्ध धर्म के अनुयायी जापान के धम्म गुरु निचिदासो फुजी गुरुजी ने 160 फीट ऊंचे इस स्तूप का निर्माण कराया था। उन्होंने जापान के हिरोशिमा व नागासाकी पर एटम बम का हमला और उसकी विभीषिका अपनी आंखों से देखी थी। इस त्रासदी से ठीक बाद निर्माण शुरू कराया था। 25 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को यह बनकर तैयार हुआ। जमीन से 1500 मीटर ऊंचाई तक पहुंचने के देश में संभवतः सबसे पहले रज्जु मार्ग यानी रोपवे का निर्माण कराया गया। रोपवे से एक व्यक्ति के बैठने योग्य दर्जनों कुर्सियां लटकाई गई। इसी रोपवे के कारण यह स्थल प्रसिद्ध पर्यटन स्थल बन गया है। राजगीर के घोड़ा कटोरा झील की खासियत यह है कि यहाँ का पानी मीठा होता है, साथ ही प्रदूषण से भी मुक्त है। अगर आप नौका विहार के शौकीन हैं तो यह जगह आपके लिए है। यहाँ स्वच्छता का काफ़ी ख्याल रखा जाता है। यहाँ प्रतिमा विसर्जन, दीपदान, कपड़ा साफ करना, जानवरों को नहलाने जैसे कार्यों पर रोक है। यहाँ की खूबसूरती मानसून आने के बाद और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। बारिश के दिनों में यहाँ पर आने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि मानो आप प्रकृति की गोद में आ गए हो। दुनिया को शांति एवं अहिंसा के संदेश देने वाले भगवान बुद्ध की प्रतिमा Rajgir के घोड़ा कटोरा झील में स्थापित हो गई है। सत्तर फीट ऊंची यह प्रतिमा इंडिया में भगवान बुद्ध की तीसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है। यह प्रतिमा धम्म चक्र प्रवर्तन की मुद्रा में स्थापित की गई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 25 नवंबर को इस प्रतिमा का अनावरण किया था। Rajgira की पहाड़ी के बीच स्थित घोड़ा कटोरा झील के अंदर पैडेस्टल पर निर्मित की गई इस प्रतिमा की सुंदरता अद्वितीय है। तथागत बुद्ध की यह प्रतिमा पूरी तरह पत्थर से निर्मित है। कहीं दूसरी जगह ऐसी प्रतिमा नहीं मिलेगी। इसमें पैंतालीस हजार घन फुट गुलाबी रंग का सैंडस्टोन लगाया गया है। झील की सतह में 16 मीटर गोलाई वाला पैडेस्टल बनाया गया है, जिसके ऊपर प्रतिमा स्थापित किए गए हैं। भगवान बुद्ध यहाँ पर ज्ञान प्राप्ति से पहले भी आए थे और ज्ञान प्राप्ति के बाद भी आए थे। भगवान बुद्ध यहाँ वेणुवन में ही बारह सालों तक रहे। गृद्धकूट पर्वत से ही उन्होंने उपदेश दिया था। मित्रों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नए वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ज्वाइन बटन के जरिए आप इस चैनल की सहायता कर सकते हैं। इसी के साथ इसी व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके आप देश के किसी भी कोने में किताबें मंगवा सकते हैं। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत।